So hi and welcome to this another episode with me Arshi. और इस video में हम बात करने वाले हैं ABS Noida के बारे में, राइट। amity university का नाम आपने सुना होगा। अब हो सकता है वो नाम आपने इसलिए सुना हो कि you know बहुत ज़्यादा रिच फैमिलीज़ के बच्चे आते हैं, मतलब मैंने बहुत सारी रील्स देखी हैं, या फिर आपको you know अगर कार्स के कलेक्शन देखने हैं तो भी आप इस यूनिवर्सिटी में जा सकते हैं। मतलब ऐसे बहुत सारे मैंने रील्स देखे हैं, based on that I am saying. पर MBA की जब हम बात करते हैं तो एक बच्चा जो है वो एक तरह से फाइनल इन्वेस्टमेंट कर रहा होता है when it comes to education, right. तो वैसे तो मैंने बहुत बार AGBS, AGBS सुना था, but yesterday I interacted with few students जहाँ पे मुझे पता चला amity के अंदर तीन कैंपसेस हैं MBA के, एक ABS है, एक AIBS है और एक AGBS है। तो अभी मैं ABS के बारे में बात करने वाली हूँ, which is Amity Business School, right. And कैसा ये College है, पीछे कंटेंट है, कंटेंट तो नहीं देखा है, बट हम बात करने वाले हैं एज पर स्टूडेंट्स क्या फीडबैक्स हैं। So let's get started. Jin students से मैंने इंटरेक्ट किया था वो 21-23 बैच के स्टूडेंट्स हैं, कुछ 22-24 बैच के भी स्टूडेंट्स हैं, राइट। College के uh, ज़्यादा स्टूडेंट्स की स्पेशलाइजेशन फाइनेंस थी एंड I think एक दो स्टूडेंट्स थे जो मार्केटिंग स्पेशलाइजेशन के थे। तो सिंपल uh, सी चीज़ है, मैंने जब इनटेक का क्वेश्चन पूछा, because सबसे पहला क्वेश्चन मैं ये पूछती हूँ, तो उनको इनटेक तो नहीं पता था, बट उनका ये कहना था कि हर सेक्शन में 100 बच्चे हैं और शायद फाइनेंस के 3 सेक्शन हैं और मार्केटिंग के 2 सेक्शन हैं। तो अगर हम इसके हिसाब से कैलकुलेट करें, राइट, तो मेरे हिसाब से 400-500 बच्चा है। That means still the intake is high, right. So now talking about the college, सभी को पता है amity university 1995 में स्टैब्लिश हुआ था। बाकी बहुत सारी चीज़ें हैं, हम उसको तो ना पढ़ेंगे नहीं, आप भी नहीं पढ़ते हैं, राइट। हाईलाइट्स में बात करें तो 2008 में स्टैब्लिश हुआ था, MBA कराता है बहुत सारी स्ट्रीम्स में। ये टॉप रिक्रूटर्स मेंशन है, ये फैसिलिटीज मेंशन है, ये कुछ की हाईलाइट्स मेंशन है, हम उसको भी थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये अक्रेडिटेशन और अफिलिएशन है, बहुत सारी रैंकिंग है। मैं हमेशा ये कह रही हूँ, अभी रिसेंटली NIRF की रैंकिंग में भी मैनेजमेंट में if I am not wrong top 30-40 college के अंदर जो है वो amity आ गया। I don't know how, but यार मतलब कुछ तो बात होगी, कुछ तो बात क्या होगी, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि जितनी रैंकिंग दिखती है placement के टर्म्स, क्योंकि बच्चा जब College देख रहा होता है तो उसका पैरामीटर होता है placement, उसके हिसाब से रैंकिंग में इसका आना थोड़ा सा you know not so justified kind of था, because कई सारे आई जो है वो काफ़ी पीछे रह गए बेचारे। वो सोच रहे होंगे कि हमने अपनी ज़िंदगी में ऐसे कौन से काम कर दिए थे कि you know हमें ऐसे दिन देखने पड़े। बट Coming back to the point, हाँ इन्होंने मेंशन कर रखा है rank 28 in NIRF ranking July 2028। मतलब सोचो टॉप 30 कॉलेजेस में ये बोलता है, बट टॉप 30 कॉलेजेस के लायक तो नहीं है। This is what I feel like, but that was the ranking and accreditation. मैं इसको स्किप इसलिए कर रही हूँ बिकॉज मुझे ऐसा लगता है रैंकिंग के बेसिस पे admission लोगे तो फिर बाद में ऐसा लगेगा यार मतलब ये तो गलत कर दिया मैंने। कोलैबोरेशन की बात करें तो these are the international universities जिनके साथ कोलैबोरेशन है। अब इसमें क्या होता है, स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम्स जैसे होते हैं कॉलेजेस में, सबके लिए कंपलसरी नहीं होता है बट अपॉर्चुनिटीज मिलती है और उसमें कहीं ना कहीं आप स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। Now talking about programs. So here you can see multiple specialization right from MBA General Marketing, then marketing sales, finance, retail, HR, entrepreneurship, digital marketing, consultancy management, technology management, business analytics, CISM, मतलब so many specializations are there what you can apply for. यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर मेंशन नहीं है, बट मैंने स्टूडेंट से बात की तो उनका ये कहना था कि दो साल का जो इन्वेस्टमेंट है वो 16 लाख रुपीस का है। तो then I checked out on the website, काफ़ी ज़्यादा ढूंढने के बाद दिखा थ्री लाख एटी नाइन थाउजेंड का फीस स्ट्रक्चर है पर सेमेस्टर। मैंने उसको मल्टीप्लाई बाय फोर किया ऑन माई कैलकुलेटर, सो वो नियर अबाउट पंद्रह लाख साठ हज़ार सत्तर हज़ार का, तो मोटा मोटा आप ये मान के चलो कि सोलह लाख का इन्वेस्टमेंट उन स्टूडेंट्स को पड़ा। आने वाले स्टूडेंट्स को कितना और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लगता है, एक देखने वाली चीज़ है। एंड ऑल्सो हॉस्टल का, कोई ज़्यादा जिन बच्चों से बात की वो हॉस्टल नहीं ले रखा है, तो हॉस्टल का मान के चलो यार बीस इक्कीस लाख का इन्वेस्टमेंट है। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो तुम्हें खुद से पूछना चाहिए, एक प्रश्न चिन्ह जो दिमाग के ऊपर आ रहा होगा तुम्हारे, मतलब यहाँ पे तो दिख नहीं रहा है बट आपके जो दिमाग में आ रहा होगा कि क्या बीस लाख का इन्वेस्टमेंट सही में वर्थ है। तो यहाँ पे मैं एक सिंपल सी चीज़ बताऊंगी, लिस्ट में कौन से कॉलेजेस हैं, आपका क्या रिक्वायरमेंट है। मेरे हिसाब से फीस स्ट्रक्चर जैसा ये MBA के लिए उन्होंने उस हिसाब से उतना वर्थ नहीं है, ये मुझे लगता है। बाकी हर स्टूडेंट का अपना प्रेफरेंस है आरओआई के टर्म्स में, ब्रांड वैल्यू के टर्म्स में। अगर आपको कंफ्यूजन है, आप नहीं डिसाइड कर पा रहे हो, नीचे एक प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म दिया है जिसको फिल करके भी आप डिटेल्स ले सकते हो। आई थिंक इवेंट्स में उन्होंने कई सारी चीज़ें मेंशन की हैं, expert session on gender equality, biasness and the so many events like that. We'll skip that also because वो भी बच्चा जानने में इंटरेस्टेड नहीं होता। उसको दो चीज़ जाननी है, फीस कितनी है यार, admission कैसे होता है, placement क्या है, रियलिटी चेक क्या है, और हम उसी मुद्दे पे बात करते हैं when it comes to all these videos. Admission process cut off नहीं है, जिन स्टूडेंट से बात की किसी का 55 था, किसी का 60 था, तो एज सच कट ऑफ नहीं है। तुमने फॉर्म भरा, इंटरव्यू हुआ, जीडी हुआ, and you will be able to make it to the college, right. So जैसे मैंने बताया बैच साइज काफ़ी बड़ा है तो admission जो है वो ईजिली मिल जाता है। प्रोफाइल देखा जाता है, ऐसा नहीं है कि एकदम नहीं देखा जाता, बट देखा जाता है। सो placement में ये वेबसाइट पे उनका placement मेंशन था एबीएस का, राइट, और लास्ट फाइव इयर्स का placement मेंशन था। लास्ट फाइव इयर्स में जो इन्होंने एवरेज सैलरी मेंशन कर रखी है six lakh forty five thousand, forty one thousand, median salary छह लाख मेंशन कर रखी है, हाईएस्ट सैलरी twelve lakh forty thousand mention कर रखी है, और एक number of companies two hundred plus mention कर रखी है। अब क्योंकि मैंने आपको शुरू में क्या बताया कि मैंने जिन बच्चों से बात की थी वो इक्कीस से तेईस की बैच की पास आउट है, तो as per them average package क्या रहा, उनके हिसाब से जितने भी कैंपसेस हैं एमिटी के, either we talk about AIBS और either we talk about AGBS, उनसे बेटर है एबीएस। पर बेटर है तो फीस भी ज़्यादा है, बिकॉज वो बच्चों को तो बाद, बहुत बाद में अपॉर्चुनिटीज़ भी नहीं मिलती। इनको कंपनी सबसे पहले आती है, सबसे पहले ये बैठते हैं क्योंकि ये ज़्यादा पैसा दे रहे हैं। मतलब वो एक कहावत तुमने सुनी होगी ना, इतना पैसा में इतना ही मिलेगा, तो आप ज़्यादा पैसा दे रहे हो तो कुछ तो फायदा मिलेगा। तो प्लेसमेंट्स के लिए कंपनीज जो आती हैं, लॉट से कंपनीज नहीं आती हैं, जैसे स्टूडेंट मेंशन कर रहा था, एच सी एल आई थी, विप्रो थी, राइट, ब्लैक रॉक थी, बैंक्स थे, राइट, ऐसी बहुत ईवाई थी, पीडब्ल्यूसी थी, केपीएमजी थी, डिलॉइट थी। डिलॉइट सिर्फ टैक्स कंसल्टेंट प्रोफाइल के लिए आई थी, राइट। इंटर्नशिप जो है वो दो कराता है, you know second second year में जो इंटर्नशिप होती है एक तरह से रिपोर्ट रहती है, अगर आपका placement लग जाता है तो आप उसकी बना सकते हैं। फर्स्ट ईयर की इंटर्नशिप जो है that is called NTCC, which is basically a compulsory internship, two months की होती है, College ही प्रोवाइड करता है, and paid unpaid both internship होती है डिपेंडिंग अपॉन आपका किस कंपनी में हुआ है। placement, क्योंकि पीछे स्लाइड placement की है, तो एज पर स्टूडेंट बैंक साढ़े छह लाख के पैकेज पे थे, कई सारी कंपनीज आठ लाख के पैकेज पे, दस लाख के पैकेज पे, राइट। हाईएस्ट इस साल का चौदह लाख का है एज पर स्टूडेंट। अभी रिपोर्ट आई नहीं है इसीलिए हम बहुत ज्यादा क्लियरली नहीं बोल रहे हैं। कुछ स्टूडेंट थे, जैसे तीन स्टूडेंट को तेरह लाख का भी पैकेज मिला है, राइट। साढ़े पांच, साढ़े चार से साढ़े यू नो छह लाख का भी पैकेज है। तो एवरेज जब रिपोर्ट आएगी तब अपन क्लियरली बता पाएंगे, बट ऑन इन ब्रैकेट साढ़े छह लाख से आठ लाख दस लाख तक के placement अपॉर्चुनिटीज हैं। अगर आप परफॉर्म करने में अच्छे हो तो आप एक अच्छी कंपनी में placement निकाल सकते हो। अगर एक एवरेज स्टूडेंट हो तो स्टूडेंट का कहना है वहां पे थोड़ा सा सफर कहीं ना कहीं करना पड़ता है। फैकल्टीज ऑल इन ऑल काफी अच्छे हैं, राइट, फाइनेंस बैकग्राउंड के ही हैं as per student. And then ये कुछ उन्होंने अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस सभी के placement मेंशन कर रखे हैं। अगर आप मीडियन देखेंगे, एवरेज देखेंगे, पाँच, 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 एंड इस साल दो हज़ार बाईस में छः के आसपास था। तो ये पैकेजेस हैं, प्री placement ऑफर्स कई सारे हैं, I mean all in all. बाकी मैंने आपको इनसाइट दे दिया, Deloitte, EY, right, Honda, KPMG, Wipro, ये सारी कंपनीज भी मैं बता चुकी हूँ। ब्लैक रॉक आई थी, स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड करता है, बट स्कॉलरशिप का क्राइटेरिया मुझे समझ में नहीं आता। जिस बच्चे का आई थिंक 95 एंड अबव है, CBSE, ICSE, 80% in graduation, 100% scholarship है। देन 90 से 94 यू नो परसेंट है सीबीएसई में, मतलब टेंथ और ट्वेल्थ की बात हो रही है, और 75% ग्रेजुएशन में 75% है। ये इनिशियल अप्लाई करने वाले बच्चों के लिए, एंड में अप्लाई करने वाले बच्चों के लिए नहीं है। 90% state board, 75 in graduation, 20% and CAT 80 percentile and above, MAT 550, GMAT 500, 25% की स्कॉलरशिप भी ये ऑफर करता है, राइट। तो 20-21 लाख का इन्वेस्टमेंट है, राइट। उसके बाद एवरेज पैकेज तो मैं बात आ ही चुकी हूँ। अब तुमको देखना है कि तुम्हें लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। एक्टिविटीज होती हैं, यूनिवर्सिटी है, यू नो एक्स्ट्रा करिकुलर के लिए ही नोन है, तो that is something what you'll find. These are the few notable alumni when it comes to Amity University.
And I think सारी चीज़ें मिल जाएंगी कैंपस में, बहुत ही सुंदर कैंपस है। And that's pretty much about this episode. Do let me know your feedback in the comment section below. Do not forget to like, share and subscribe.
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.